हेलो फ्रेंड्स वेलकम डोर में किचन स्वाज हम लेकर आए आपके लिए पाव भाजी की नई रेसिपी हमारी ये वीडियो अगर आपको वीडियो ची लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलेगा और साथ के साथ हमें इंस्टा और फेस्बु इन्स चाहिए है तो बाजी भाजी बनाने के लिए सबसे पहले हमने ले ली है दो कट वड़ी तमाटर तो चुकुनुणर ले लिए हमें और यहमने दो गाजर ले लिए कटी वी और यहम बॉयल आलू ले ली हमें कटे वे बारेंगे कॉकर रखेंगे गैस पर उसके अंदर हम डाल देंगे सारी चीजे जैसे कि छुकुंदर कजर आलो इंको हम बॉयू करेंगे लाइव ओसक ले गाला आतिव सबbeitsूर्स लोर्ड inputs करेंगे डेड़ ग्लास पानी बॉल करने के लिए डालेंगे दो सीटी लगाएंगे फूर करके अंदर हम अब इसके अंदर हम डाल देंगे डेड़ ग्लास पानी अगर आप जादा बना रहे हो भाजी सो आप इसकी क्वांटिटी जादा बढ़ा सकते हो सब्जियों की सो पानी भी जादा डाल सकते हो आप सबने डाल दिया डेड़ ग्लास पानी और एक छोटी चमच हम नमक डाल देंगे इसके अंदर कूकर को बंद कर देंगे और दो सीटी आने तक हम इसको ऐसी धाका रहन देंगे सो गाइस देखें दो सीटी आ चुकी है को कर गें अंदर और काफी अच्छी तरह से हमाई सब्जे बॉयल हो चुकी है देख सकते हो आप सब्जे अच्छी तरह से पक चुकी है सो हम इसको मैश कर लेंगे अच्छी तरह से देखिए ऐसे कर लेंगे बिल्कुल अच्छी तरह से घोट लेंगे से हम इसकी भाजी बना लेंगे तो देखिए सारी सब्सक्राइब से घुट चुकी है मैं शोची कि है सो हम कड़ाई रखेंगे गैस पर हमने एक चमब इसके इंदर गीड़ा बटर डाल दिया है अब बटर भी डाल सकते हैं तो हमने बटर डाल दिया इसके अन्दर इस देखिए लगबग बटर पिगल चुका है और गरम भी हो चुका है सो हम भाजी के अंदर तड़का लगाएंगे हम इसको और गरम कर लेते हैं तो देखिए बटर अच्छी तरह से गरम हो चुका है तो इसके अन्दर हम एड़ कर देंगे इसके अन्दर हमें एक छोटी चमत जीरा एट कर देंगे जीरा ब्राउन होने के बाद हम दो बारीक कटिवी प्यास डालेंगे इसके अन्दर जीरा ब्राउन हो चुक है इसके इंदर प्यास डाल देंगे बारिक कर टेवी दो लिए हमने यह उसको अच्छी दिए से चला लेंगे ब्राउन होने तक चलाएंगे हम इसे अब चुक है सो प्यास हल्की ब्राउन हो चुक है सब इसके अंदर हम हलदी आड़ेंगे चूटी चम्मच इसको अच्छी दैसे मिक्स कर लेंगे हम और इसके नहरं बारिक अध्रग और लहसून का पेस्ट डाल देंगे इसके अंदर एक चम्मच इन सब को अच्छते से भूनने के बाद हम इसके अंदर डाल देंगे बारी कटीवी शिम्ला मिर्च आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं बिल्कुल आप्शनल है इससे काफ़ अच्छ टेस्ट आजाएगा भाजी के अंदर इसके अंदर डाल देंगे यह शिम्ला मिर्च अच्छते से मिक्स कर देंगे अच्छते से भूंचू किया है यह सब इसके अंदर मसाले आट करने शुरू कर देते हैं सब इसके अंदर डालेंगे हमें एक छोटी चमच रेट चुली पाउडर है कि अपने अच्छत ना को दे अच्छत कर सकते हो अखर आपस नी कर सकते हैं सब को उच्छते से मिक्स कर देंगे मसालई करने के बाद हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि इसके इंदर जो इतनी मसालव भून जाएं अर्ट सारे मसाले इसके बून चुक हैं कि अच्छेते से मिक्स करने के बाद इसके नर्म डाल देंगे सारी सब्जी बॉयल तो कि इसके नर्म कर लेंगे इसको हम चलाते रहेंगे और चार पांच मिनट के हम इसे पकने देंगे भाजी को तो गाईस देखिए भाजी शिते से पक चुगे सब इसके एंदर हम डाल देंगे पाव भाजी मसाला हमने ये दो बड़ी चमज लिया है पाव भाजी मसाला सब डाल देंगे और इसके शिते से मिक्स कर लेंगे हम सो गाईस देखिए हमारी भाजी बनकर रेड़ी हो चुकी है हमने गैस ओफ कर दी है अब हम रखेंगे गैस पर तवा उसके अंदर हम सेकेंगे पाव सब्सक्राइब रहेंगे ड्रेऑर्ट काफे डाल लेंगे फिह पत्तियां रॉप से शली मिल जाएंगे प्तियां तो कि ऑज चलीं से स्याइगे अन बींदे के जाएंगे हम खेंगे सीचंए आए शली नहीं नेुख मूड़ झाईस उपर से भी हम बटर लगा लेंगे, फिर पलट लेंगे, तो गाइस देखिए हमारे सारे पाउ सिख चुके हैं, हम से निकाल लेंगे प्लेट में और हम सर्फ कर लेंगे अपनी प्लेट में भाजी और पाओ, और भाजी के ऊपर थोड़ा सा बटर लागा लेंगे, इससे काफे अच्छा टेस्ट आजाएगा, बिलकुल मार्केट जैसे हमारी पाओ भाजी बनकर रैड़ी हो चुके हैं, दे हेल्थी और टेस्टी रैस्पी बनकर रैड़ी हो चुकी, अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिलकुल भी मत भूलेगा हमारे चानल को, और अब मिलते अगली वीडियो में ऐसी किसी नई रैसिपी के साथ, और हमें अगर आपको आपको अगर आपको